और चले हम बात कर लेते हैं जैपूर की जहां सुखदेव गोगा मेरी मडर केस के शूटरों की आखरी लोकेशन रेवारी में मिली है रेवारी से गाजयबाद जाने के आश्रंका है शूटरों का ठिकाना पता लगाने में राजिस्तान पुलिस के साथ साथ हरियाणा, दिल्ली, पंजाब और यूपे पुलिस भी लगातार मदब कर रखी है हमलावरों को पकड़ने के लिए एंसी आर में लगातार चापे मारी की जूटरों की आखरी लोकेशन का पता चला है यह तस्वीर जिसने पूरे देश को जगजोर का रख दिया था कि आखिर किस परीके से यहाँ पर गोली बारी की गई थी और शक्स को मौत के घाट उतार दिया गयता हालकि जो जानकारी है कि हरियाणा के रिवाडी में यह आखरी लोकेशन पाई गई है हरियाणा के रिवाडी से गाजियबाद जाने की भी आशंका और इसलिए राजिस्तान, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, पुलिस जो है वो लगतार इस ओपरेशन में जूटी हुई है यह कोशिश की जा रखी है कि इन आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जा सके शूटरों के आखरी लोकेशन हरियाणा के रिवाडी में मिली है और उसके बाद हरियाणा के रिवाडी से गाजियबाद भागने की आशंका जताई जा रही है यह वो CCTV पुटेज जिसे जिसने भी देखा वो हैरान रहे गया और 5 दिसंबर को सुगदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या के बाद से ही दोनों शूटर फरार हैं पुलिस राजस्थान के अलावा हरियाणा दिल्ली पंजाब और उत्तर प्रुदेश में भी उनकी तलाश कर रही है अब तक की जानकारी क्या सामने आई है वो ज़र आपको समझाने की कोशिश करते हैं अब तक की जानकारी ये है कि उसके मताबिक हमलावर जैपुर में मुर्डर करते हैं और उसके बाद राजस्थान के ही कुचामन में वहाँ पर चले जाते हैं कि यहाँ पर डीडवानव हो जाते हैं वहाँ पर कार खरीदते हैं और उसके बाद की जानकारी यह सामने आती है कि वो दिल्ली की और आगे भाग जाते हैं अला कि आपको ये भी अपडेट बता दे कि जो उनकी लोकेशन है वो रिवाडी में पाई गई है अब शक ये है इस मैप को दिखाने के साथ सथ हम आपको ये समझा रहे हैं कि शक ये गहरा रहा है कि वहाँ से वो गाजियाबाद भाग गए होंगे जो भी आसपास की इलाके है सब पुलिस की मदद लेकर इस वक्त ढूडने की कोशिश की जा रही है देखे शुरुआत यहाँ पर होती है कैसे जैपुर में मडर किया जाता है कुछामन वो बस से पहुँच जाते हैं और उसके बाद सुजानगर पहुँच जाते हैं फिर द बताया जो रहा है कि गाजयबाद जो है वो आकरी लोकेशन है और अब ये भी कहा जो रहा है कि आप दरसल क्यूंकि रिवाडी से गाजयबाद भागने की आशंका है लेकर इनसा पे बीच में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर सुखदेव हत्याकार्ण में गैं बड़ी जानकार इस वक्त की आपको दे रहे हैं पोलिस उन 850 लड़कों की अब तलाश कर रही है उनकी सबसे पहले एक लिस्ट जो है तैयार की जा रही है और उनसे जो है जानकारी जुटाई जाएगे लेकिन सब के बीच में आप समझे राष्ट्रे करणी सेना के अध्य बाते उनके सुरक्षा के लिए क्या कुछ खास उंतिजाम थे पूलिस की टीमें यहां पर लगातार पहुंची है पूस्ताज करने के लिए चाहे कहें पूस्ताज या फिर छापे मारी को की आजपास का जो इलाका है रोहिद गोदारा का पूरा बच्पन से यहां पर समय बीता है और उसके कपूरी सर इलाके में भी हम गये थे जहां पर पहले उसका घर था उसके बाद यहां पर वो जमिल लेकर इस जगर पर आया अपने खेतों में आगे को कि वहां पर का प्लॉट रूनों ने बेज दिया था जिसके बाद अब इन्वेस्टिक्शन टीमें लगातार छापे मारी कर रही है रात भर पूलिस की टीम आई थी कई जो दोनों शूटर हैं अभी भी फरार हैं और शूटरों की तलाश के लिए पुलिस की टीम है लगातार का पूरी सर हरिया सर और उसके आसपास के उन इलाकों में चापे मारी कर रही है या जा रही है पूस्ताज करने के लिए तो सवाल कई है कि आखिर जब इतनी सुरक्षा थी तो आखिर किस तरीके से घर में शूटर घुसे और उन्होंने इस तरीके से गोली बारी की लेकिन दोनों शूटर जब सुखदेव सिंगोगा मेडी की हत्या कर फरार हुए तब उन्हें लगातार लोजिस्टिक सपोर्ट इतना इन्हें अब खबर ये भी है कि शूटर फर्जी पास्पोर्ट के जरिये विदेश भाग सकते हैं आपको जानकारिया देते हैं कि अब तक क्या कुछ जानकारिया दे कि सूत्रों के मुताबिक शूटर नेपाल बॉर्डर के जरिये विदेश भाग सकते हैं जो हमेशा से किसी भी आरोपी के लिए बड़ा असान होता है किसी स्थानिय इलाके से फर्जी पास्पोर्ट तयार करवा सकते हैं उनके आखरी लोकेशन जो है वो रिवाडी में मिली है जासे काज जारे कि वो गाजयबाद भाग सकते हैं और यहीं वज़ा है कि पुलिस पास्पोर्ट कि अगर इस तरीके की जानकारी मिलती है तो तुरंट पुलिस को सूचना दी जा है इतना है नहीं पुलिस इमिग्रेशन से भी जानकारी जुटाने में लगी है ताकि आरोपियों की पहचान और फोटो मिलाई जा सके और इमिग्रेशन ओफिसर्स को भी जानकारी दी गई ह और ये फोटो जोने दी गई है